आज हम बनाने जा रहे हैं रोटी का बहुत ही स्पेशल नाश्ता, जिसे आप बाहर कहीं होटल में खाने जाते हो। आज वही रेसिपी हम घर पे बनाने जा रहे हैं। उससे पहले हेलो दोस्तों, मैं हूँ सीमा, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें रोटी चाहिए, तो मैंने यहाँ पे दो रोटी ली है। तो ये ताज़ा रोटी है, बासी नहीं लेनी है। इस रोटी के टुकड़े हम मिक्सी जार में डाल देंगे और एक अच्छा सा बारीक सा पाउडर बना लेंगे। ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, दरदरा सा रखना है इस तरह का। अब रोटी के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच दही। दही को हम रोटी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे क्या होगा कि जब रोटी दही में मिक्स होगी तो रोटी हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी, क्योंकि नाश्ते में हम नहीं चाहते कि रोटी हमारी थोड़ी सी कड़क सी लगे। रोटी सॉफ्ट हो चुकी है, इसमें हम डालेंगे एक उबला हुआ आलू, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। और आलू के साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ। अब नाश्ते में चार चांद लगाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पालक। पालक डालने से हमारे नाश्ते में अच्छा सा फ्लेवर आएगा। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और साथ में डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। इसमें हम अब कोई मसाला नहीं डालेंगे, सिर्फ काली मिर्च का पाउडर ही डालना है। अब हम डालेंगे दो चम्मच मैदा। मैदा डालने से इस नाश्ते में बहुत ही बढ़िया बाइंडिंग आएगी और जब हम इस नाश्ते को बनाएंगे तो ये फटेगा नहीं और एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगा। अब अच्छे से इन सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। अच्छे से मसल कर इसे एक डो की फॉर्म में लाना है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही कम सामान में बनके तैयार होगा हमारा ये नाश्ता। अब हम क्या करेंगे कि इसमें से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और एक छोटी सी बॉल्स बना के तैयार करेंगे। बहुत ही इजी है बनाना, इसी तरह से हम सारी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सिर्फ दो रोटी में हमारी कितनी सारी बॉल बन के तैयार हुई है। तो चलिए अब चलते हैं हम गैस की ओर। गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो एक एक करके बॉल डाल देंगे। एक ही साथ में सारी बॉल नहीं डालनी है क्योंकि इनके फटने का डर रहता है। गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है क्योंकि रोटी है वो पकी हुई है और आलू है वो भी उबला हुआ है, इसीलिए हम इनको फटाफट फ्राई होने देंगे। जब तक इन बॉल का गोल्डन कलर नहीं आ जाता हम इन्हें इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इनका कलर चेंज हो चुका है, यानी कि ये बन के रेडी हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
आज हम बनाने जा रहे हैं रोटी का मंचूरियन। जी हाँ, वही मंचूरियन जिन्हें आप होटल में खाने जाते हो, तो वही टेस्टी मंचूरियन आज हम घर पे बनाएंगे और सिर्फ दो रोटी से ढेर सारा मंचूरियन बनके तैयार होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें डाला एक चम्मच तेल और लंबाई में कटे हुए प्याज डाल देंगे और साथ में ही डालेंगे लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च। इन दोनों को सोटे करना है, कलर चेंज नहीं करना है। अब डालेंगे लंबाई में कटे हुए टमाटर और साथ में डालेंगे लंबाई में कटा हुआ थोड़ा सा पालक। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इन सबको हम ज़्यादा नहीं भुनेंगे क्योंकि इनको हमें नाश्ते के अंदर क्रंची रखना है। अब इन सब में हम डालेंगे टमाटर सॉस और इन सभी को अच्छे से मिक्स करके मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको दिखने में ये बहुत ही टेस्टी लग रहा होगा और ये नाश्ता खाने में तो बहुत ही मज़ेदार लगेगा। अब हम लेंगे यहाँ पे दो चम्मच मैदा। मैदे में थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक गोल बना लेंगे। मैदे से हमारे इस नाश्ते में ग्रेवी बनेगी। गोल हमारा तैयार है, इसे हम डाल देंगे कढ़ाई में और डालते ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे डालने से नाश्ते में एक अच्छी सी लेस आती है। तो फ्रेंड्स, आपने कभी मंचूरियन खाया होगा तो उसमें थोड़ा सा गाढ़ापन रहता है। अब डालेंगे थोड़ा सा नमक। इनको अच्छे से मिलाएंगे ताकि मैदे का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। अब हम डाल देंगे रोटी के बने हुए मंचूरियन। इनको मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम कर देंगे हम लो और तीन से चार मिनट के लिए इन्हें पकाएंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अगर आपके पास हरा धनिया हो ऊपर से वो डाल दें। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए तैयार है हमारे रोटी के मंचूरियन। एकदम डिफरेंट रेसिपी है। ओरिजिनल मंचूरियन भी खाना भूल जाएंगे जब एक बार रोटी से बने हुए कम सामान में बनी हुई ये मंचूरियन खाएंगे और एक बार बनाने से आपके बच्चों की फेवरेट डिश होगी ये। कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।